प्रिय छात्र, अहमपि त्वं नवम कक्षाया सप्तदश पाठ आचार्य चरक पठामि, त्वं ध्यानेन शृण्वन्तु। आइए देखते हैं आचार्य चरक के बारे में। आचार्य चरक संस्कृत के आयुर्वेद के महान आचार्य थे। तो उनके बारे में उन्होंने बहुत सारे श्लोक लिखे। तो आयुर्वेद नाम का ग्रंथ की रचना भी उन्होंने की उन्होंने की है और उन्होंने चरक संहिता भी लिखा है, इसलिए वो उनको चरक कहा गया है। चरक नामना प्रसिद्ध आचार्य ख्रीष्टस्य प्रथम शताब्द आयुर्वेदस्य महान पंडित। चरक नाम के प्रसिद्ध आचार्य ईस्वी सन की प्रथम शताब्दी में आयुर्वेद के महान पंडित हुए थे। स कनिष्क नृपते राजवेदासीत, वो कनिष्क नाम के राजा के वो राजवेद थे, मतलब डॉक्टर थे। अस्य आचार्यस्य चरक संहिता नामक सुप्रसिद्ध ग्रंथ वर्तते और चरक के आचार्य चरक का चरक संहिता नाम का सुप्रसिद्ध फेमस ग्रंथ है। आयुर्वेदस्य प्राचीनतमेषु विश्व विख्यात विख्यातेषु, आयुर्वेद में प्राचीन और विश्व में फेमस च ग्रंथेषु अस्य गणना भवति। विश्व में इस फेमस है और ये गण ग्रंथ की गणना तुलना होती है। अस्मिन ग्रंथ, उस ग्रंथ के अंदर सूत्र स्थानम, निदान स्थानम, विमान स्थानम, शरीर स्थानम, इंद्रिय स्थानम और चिकित्सा स्थानम, ये जो है तो उसके अंदर वो चैप्टर है। सूत्र स्थान है, सूत्र स्थान यानी कि जो हड्डी को जोड़ने का उसके अंदर बताया। निदान स्थानम मतलब व्यक्ति को ठीक करना, विमान स्थानम तो उनको उसमें भी हड्डी का शास्त्र है, हड्डियों को जोड़ना है तो वो है। और शरीर स्थानम शरीर को अच्छा करने का उसके उपाय बताए गए। इंद्रिय मतलब आंख, कान, नाक, उसमें भी कोई दिक्कत हो तो वो भी सुधार है, चिकित्सा है और अच्छी तरह सब कुछ करना, ये सभी उसके अंदर दिए गए। उसी तरह ही कल्प स्थानम मतलब व्यक्ति कितने समय में ठीक होगा, सिद्धि स्थानम उसमें किस तरह सफलता मिलेगी, चेती अष्टो प्रकरण संति, ये जो बताए वो आठ प्रकार के चैप्टर अंदर चरक संहिता में है। एतेषु सर्वेषु प्रकरणेषु समिल्य, ये सभी प्रकरण मतलब ये सभी चैप्टर को मिलाकर विसंत्युत्तरम एक शतम मतलब वन ट्वेंटी अध्याय संति, वन ट्वेंटी उसके अंदर चैप्टर है। अस्य ग्रंथ से प्रमाण द्वादश सहस्त्र श्लोकात्मक वर्तते, और इस ग्रंथ का ये प्रमाण है कि उसके अंदर बारह हजार श्लोक है। द्वादश मतलब सहस्त्र मतलब बारह हजार श्लोक उसके अंदर चरक संहिता के अंदर है। अत्र प्राय सहस्त्र द्वयम औषध योगाना विस्तृत व्याख्यानम अस्ति और उसके अंदर सहस्त्र द्वय मतलब दो हज़ार उसके अंदर मेडिसिन का वर्णन दिया गया है। अस्मिन व्याख्याने, उस व्याख्यान के अंदर, उसके अंदर जो 2000 श्लोकों का वर्णन दिया गया है, उसके अंदर है ज्वर मतलब बुखार है, रक्तपित्त है मतलब खून की बीमारी से संबंधित उसका उपचार है, उन्माद मतलब पागलपन, अतिसार, पेट की बीमारी, प्रमेदानी पेट संबंधित है, उदर सिरो मतलब पेट, सिर हृदयादीना च रोगाणा और हृदय से संबंधित उसके रोगों का निवारण की विनाश का कहानी च औषधानि उल्लिखित उसके अंदर ये सभी रोगों का इलाज के लिए मेडिसिन उसके अंदर बताई गई है। एवं ही मन्यते यत भारते औषध विज्ञान से प्रवर्तक अयम आचार्य। और ऐसा माना जाता है कि औषधि विज्ञान के प्रवर्तक यही आचार्य है। निखिलमपि आयुर्वेद साहित्य आचार्य से चरक से उच्छिष्टमस्ति। और ये पूरा आयुर्वेद साहित्य है, आचार्य चरक के द्वारा कहा गया है। अथ च आयुर्वेद शास्त्रीय यत ज्ञानम चरक संहिता वर्तते तदेव सर्वत्र वर्तते। और आयुर्वेद आयुर्वेद शास्त्रीय में जो ज्ञान बताया गया है, वो चरक संहिता में है, वो सभी जगह है। चरक संहिताया यत नास्ति तत्र कुत्रापि न वर्तते। मतलब चरक संहिता में जो ज्ञान दिया गया है, वो कहीं भी नहीं है। अस्य किंचन उपदेशा समवर्त, सम, समर्थव्या संति, इसलिए हमें कुछ उपदेश उसके याद रखने चाहिए। तददा मनुष्य केन प्रकार रोगरहितम भवितुम अहतीत विषय उपदेशति आचार्य। और मनुष्य किस प्रकार से रोग से मुक्त हो सकता है, उसके बारे में आचार्य उपदेश देते हैं। श्लोक के अंदर बताया है, नरो हित आहार विहार सेवी समीक्षकारी विषयासक्त दाता सम सत्य परम क्षमावान आपतो सेवी च भवत्य रोगी। इसके अंदर ये बनाया मनुष्य हितकारी आहार विहार का सेवन करे, समीक्षकारी कार्य को अच्छी तरह से जाने समझे, विषय आसक्त और विषय की आसक्ति से मुक्त हो, दानी बने, सम सत्य पर और शांति रखे और सत्यवान बने, समावान बने और आप्तोपसेवी अपने बड़े बुज़ुर्गों की सेवा करे, च भवत्य भवत्य रोगी तो वो रोगों से मुक्त हो पाएगा। अर्थात यह नर हितस्य आहार से विहार च सेवन करोति। अर्थात जो मनुष्य हितकारी आहार और विहार का सेवन करेगा, सर्व कार्य समीक्षा करोति, सब सभी कार्य अच्छी तरह से करेगा, विषयेषु निरासक्त न भवति और विषय में आसक्ति नहीं रखेगा, यह दान करोति वो दान करेगा, व्यवहारे समत्वम और व्यवहार में समानता, क्षमा भाव और सबको माफ़ करेगा, च आचरती और ऐसे ये सभी चीज़ों का आचरण करेगा, आप्त जनाना सेवा करोति, आप्त जन मतलब बड़े बुज़ुर्गों की सेवा करेगा, तादृश नर अरोगी अर्थात स्वस्थ भवती, ऐसा मनुष्य अरोगी अर्थात स्वस्थ हो जाएगा। अत्र एक प्रश्न, उसके अंदर एक प्रश्न दिया गया है, किम औषध विना सम्यक व्यवहारेण जन रोगरहित भवितुमर्हति। इसके अंदर ये प्रश्न दिया गया है कि औषधि के बिना इंसान अच्छे व्यवहार से ही रोगों से मुक्त हो पाएगा। ती तस्येत तस्येत उत्तरम, जिसके लिए उत्तर देते हैं आचार्य चरक कि यदा रोग शरीर प्रविष्टो भवति तदा औषधस्य आवश्यकता भवति। उसमें प्रश्न ये का आंसर देते हैं कि जब इंसान के शरीर के अंदर रोग प्रवेश करता है तब औषधि की यानी कि मेडिसिन की आवश्यकता होती है, परंतु शरीर रोगस्य प्रवेश एवं न स्यात् तदर्थ मानवेन सम्यक व्यवहार करणीय। जब शरीर के अंदर रोग प्रवेश न करे तब मनुष्य को अच्छा व्यवहार करना चाहिए। व्यवहारस्यापि स्वास्थ्य प्रभाव प्रभाव और अच्छा व्यवहार से व्यवहार का ही स्वास्थ्य के ऊपर प्रभाव प्रभाव होता है। भवती तेषम चरकाचार्य उपदेश, और ऐसा चरक आचार्य उपदेश देते कि इंसान का अच्छा व्यवहार करे तो भी उसका स्वास्थ्य के ऊपर प्रभाव होता है। इंसान क्षमा करे, सत्यवान बने, बड़े बुजुर्ग सेवा करे तो भी इंसान रोगों से मुक्त हो सकता है। तो ये आपका सेवनटीन जो चैप्टर है चरक संहिता, यहाँ आपका ये खत्म होता है। इसका ट्रांसलेशन आप अपनी नोटबुक में अवश्य लिख लें।